चलिए हम लोग देखते हैं कि किसी भी लाइन का आप Bisector कैसे खींचेंगे। पॉइंट का Perpendicular Bisector खींचना है तो हमने ए बी एक Line सेगमेंट ले लिया, मान के चलो कि ए बी 5 सेंटीमीटर को। अब क्या करना है आपको, अब आपको ए पर से एक आर्क लेना है और बी पर से भी एक आर्क लेना है। अब ए पर से जो आर्क लेना है वो लेना है मोर देन हाफ। जैसे हमने देखो, हमने यहाँ पे एक आर्क ले दिया मोर देन हाफ। अब फिर वहां से आर्क खींचना है ऊपर भी और नीचे भी। फिर ऐसे ही हमने बी से ले लिया, ऊपर भी और नीचे भी। अब ये दोनों पॉइंट को हमें मिला देना। चलिए हम लोग देखते हैं how to draw a perpendicular bisector of a line segment. यहाँ पे हमने एक Line सेगमेंट लिया है कितने सेंटीमीटर का, यहाँ पर हमने Line सेगमेंट लिया है ए बी 5 सेंटीमीटर का। अब क्या करना है, ए पर से और बी पर से एक आर्क लेना है जिसका लेंथ मोर देन हाफ यानी आधे ए बी से ज़्यादा होना चाहिए। चलो देख लो कैसे करें हम लोगों ने। ए पर से लिया आर्क जो मोर देन हाफ था, ए बी के ऊपर भी काटा और ए बी के नीचे, फिर बी पर से रख के ए बी के ऊपर भी और ए बी के नीचे भी। अब हम लोग उस दोनों कटिंग पॉइंट को स्केल से मिला लेते हैं और जहां पे ए बी को कट करता है O, this is the line where we are drawing the perpendicular bisector. चलिए हम लोग देखेंगे किस तरीके से हम लोग Perpendicular ड्रॉ कर सकते हैं एक Line. ठीक है, सबसे पहले तो आपको एक Line बना लेना और Line बनाने के लिए मेजर करने की जरूरत नहीं, सिर्फ आपको क्या करना है, एक Line ड्रॉ करना है। ठीक है, अब Line ड्रॉ करने के बाद आपको क्या करना है, सो देख लो, वहां पे एक पॉइंट ले लेना है, कोई भी पॉइंट जिसका नाम आप ओ रख लो, पी रख लो, जो मर्जी है वो रख सकते हो। मान के चलो हमने यहाँ पर इस पॉइंट का नाम क्या रख लिया है, ओ। उस पॉइंट का नाम क्या रख लिया है, ओ। ठीक है, अब ओ पर से आपको क्या क्या करना है वो देखते जाइए। अब आपको ओ पर से एक आर्क ड्रॉ करना है। ठीक है, वो किसको कट कर रहा है, क्यू को भी कट कर रहा है और पी पॉइंट पे उस Line को कट कर रहा है। तो आपको सबसे पहले पता चल गया वो किसको किसको कट कर रहा है भाई, वो कट कर रहा था पी और क्यू पे। अब आगे क्या करना है, अब आपके पास पी और क्यू पॉइंट आ चुका है। अब वहां से आपको फिर से Line के ऊपर फिर से दो आर्क लेना है पी और क्यू से, और वो जो पॉइंट आपने ओ लिया था उसको आपको मिला देना वो कटिंग पॉइंट से, और आपका ड्रॉ हो गया एक Line ए बी जो Perpendicular है किसके ऊपर भाई, गिवन Line के ऊपर। ठीक है, चलिए एक बार और प्रैक्टिस के लिए आपको बता दें। सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले एक Line पे एक पॉइंट लेना है, उस पॉइंट से राइट और लेफ्ट दोनों पे एक कट ले लेना है, उस कट से फिर Line के ऊपर दो कट लेना है दोनों पॉइंट से, और आपका रिक्वायर्ड Perpendicular खींचा जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है? इसको दो तीन बार प्रैक्टिस करना है। चलिए हम लोग देखते हैं कि किसी भी एंगल का Angle Bisector हम लोग कैसे खींच सकते हैं। ठीक है, इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, एक एंगल बनाना पड़ेगा। तो आपने एक एंगल बना लिया और यहाँ पे मान के चलो हमने एक एंगल बना लिया ए ओ बी, ओ से बी तक एक Line खींचा और ओ से ए तक एक Line खींचा। दो Line खींचने के बाद जहाँ पे मीटिंग पॉइंट होता है Line का, वही आपका क्या हो जाएगा, एंगल होगा। यानी यहाँ पे मैं अगर देखूं तो यहाँ पे जो आपका एंगल बना है वो एंगल हो गया ये, ये वाला जो Line दिख रहा है आपको, ये आपका क्या बन रहा है, एंगल। तो यहाँ पे एक एंगल आपने बना लिया, एंगल ए ओ सी। यहाँ पे चूंकि मैंने आपको एंगल का वैल्यू नहीं दिया है इसलिए आप कोई भी एंगल ड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, अनलेस अगर आपको कोई थर्टी, फोर्टी फाइव ऐसा कुछ देता है तो आप अलग-अलग एंगल बना सकते हैं, चाहे वो कंपास का यूज करके बना सकते हैं, ठीक है, या चंदा मामा का यूज करके बना लीजिए आप। चलिए देखते हैं, सबसे पहले तो एंगल बन गया। इस एंगल बनाने के बाद अब क्या करना है, अब आपको ओ पर से आर्क लेना है। ठीक है, ओ पर से आर्क लेने पर देखना है कि ये आर्क दोनों रे को, यानी ओ बी रेज को और ओ ए रेज को दो जगह पे कट करता है। मैंने उसका नाम लिख दिया पी और क्यू। ठीक है, अब क्या करना है, फिर सेम लेंथ का, अभी आपको कंपास का लेंथ बढ़ाना घटाना नहीं है, सेम लेंथ का पी पर से भी और क्यू पर से भी आर्क लेना है। अब देख लो ये दोनों कहाँ पे कट किया, सी पे। अब आपको सी और ओ को मैच कर देना है स्केल लेके। अब जब आपने मैच कर दिया तो ये जो आपको दिख गया ओ सी, वो आपका क्या हो गया, ओ सी आपका Line हो गया। चलो बार बार देखते हैं हम लोग, यानी आपका ओ सी यहां पर क्या बन गया, ओ सी आपका Line बन गया। चलो एक बार और देखिए कैसे किया गया है।
P पर से काटा, फिर Q पर से काटा, फिर स्केल लेके O और C को मिला दिया और OC is the bisector of angle AOB। Okay, चलिए हम लोग देखते हैं एक दिए हुए लाइन के पैरेलल पे दूसरा लाइन कैसे खींचेंगे। यानी अगर लाइन के बाहर अगर कोई पॉइंट है तो उस पॉइंट से होते हुए एक गिवन लाइन के पैरेलल एक लाइन कैसे खींचेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपको एक लाइन खींच लेना है P, X और Y। हमने एक लाइन खींचा जिसका नाम हमने क्या रखा, एक्स वाई, और एक्स वाई पे एक पॉइंट ले लिया P। सबसे पहले हमने एक लाइन खींचा जिसका नाम हमने रखा एक्स और वाई, और वहां पे एक पॉइंट ले लिया जिसका नाम हमने रखा P। ठीक है, अब आपको लाइन के बाहर एक पॉइंट ले लेना है जिसका नाम रखना है Q। ठीक है, इसके बाद आपको P और Q को सबसे पहले मिला देना है। चलिए देखते हैं। मिलाने के बाद आपको करना क्या है, P से एक आर्क लेना है, वो आर्क दोनों रेज को दो जगह पे काटेगा और जहां से कट करेगा वहां से मेजर करके सेम एंगल आपको बनाना है। देखिए वहां पे करना क्या है, जैसे यहाँ पे कट हो गया और ये पॉइंट आपका कट का आ गया, मान के चलो कि ये आपका पॉइंट आ गया S और T, तो इसका जो लेंथ होगा यहाँ से यहाँ तक, यानी यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ होगा उतना ही लेंथ आपको यहाँ से यहाँ तक का लेंथ होना चाहिए, वो कट करना चाहिए, मेजर करना है आपको। ठीक है, चलिए देखते हैं कैसे होता है। फिर से देख लीजिए उसको। सबसे पहले हमने क्या किया, सबसे पहले मेजर किया यहाँ पे एस टी को। ठीक है, एस टी को मेजर करने के बाद हम कहाँ लेके गए, अब हम फिर पूरा लेके जाएंगे इसको ऊपर करके कहाँ, जो आगे वाला कटा वहां पर भी इनिशियल पॉइंट पे रखना है। देखिए अभी यहाँ पे इनिशियल पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर एक पॉइंट है जहाँ पे कट किया था। ठीक है, इस पॉइंट पे रखने के बाद इसको रोटेट करना है। जो ही आप रोटेट करोगे तो ये कट करेगा। अब ये कटिंग वाले पॉइंट को दोनों को मैच कर देना है, यानी यहाँ पे जो कटा हुआ पॉइंट है ये मान के चलो कि ये पॉइंट है आर। ठीक है, अब ये वाला पॉइंट को और ये वाला पॉइंट को स्केल से मिला के आपको खींच देना है। ठीक है, चलिए देखते हैं क्या होता है।
और खींच के आपका A B parallel X Y. बार बार इसको प्रैक्टिस करो, आपको समझ में आ जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो पक्का सब्सक्राइब करना।